तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो एक बच्चे तुम करी इसको तुम खुदी सॉल कर सकते यार तुमनों बहुत ही टेलेंटेड हो ने जनरेशन के बच्चे हो तो यंग्स डवल स्लीट एक्सपेरिमेंट मैं भी इतना पुराना नहीं हूं यार तो स्लीट एक्सपेरिमेंट बिट्विन देख स्लीट एनी स्क्रीन इस डवल देखो एक वाइड एसी सेट अप है बेसिकली तो यहां से डी है और यह इसमाल डी है यहां पर सूपर पोजिशन हुआ होगा ठीक है बात समझ में आया प्यारे बच्चों तो यंग्स डिस्टेंस बिट् कर दिया यह दिस्टेंस 2D कर दिया और सेपरेशन बिट्विन देख स्लीट इस हाफ पहले इसमाल डी था अब डी वाई टू हो गया पहले यह दी था इस सेपरेशन तो यह कह रहा है कि फ्रिंज वीट्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा फ्रिंज वीट्स तो कुछ नहीं ड पर उना तुम्हें याद है फ्रिंज वीट्स जो कि ब्राइट और डार्क के लिए दोनों की सेम सेम होती है फ्रिंज वीट्स तो यह अगर रिलेशन तुम्हें याद है ना तो तुम बड़े प्यार से इसको को कर सकते हो तो यह मैं लगा देता हूं केस फर्स्ट के लिए अगर मैं इसको क्यो फर्स के लिए लगाता हूं तो केस ट涉 के लिए अगर मैं लगाता हूं तो मालों बीटा बीटा हो गया लैमडा से दीडिश हो गया small d d dash हो गया जो कि उधर दिया तो lambda d dash की value 2 times d हो गया और यह beta d y 2 हो गया और यह d y 2 ऊपर जाएगा तो 4 lambda capital d upon small d जो की original का जो है वो original का जो beta का 4 times r ठीक ना तो जो beta dash है वो 4 times beta के equal आ जाएगी तो अगर आप ऐसा कर दोगे तो जो fringe weight से beta that became 4 times हो जाएगी that is अपना b option बहुत ही correct है सही है मतलब